कप 2023 धीरे धीरे दिल्चस्प होता जा रहा है टूनामेंट में अब तक सिर्फ मेजबान भारत और पिछले सीजन की रन अप न्यूजीलेंड अजय रही है दोनों टीमों ने चार-चार मुकाबले खेल लिये हैं जिसमें टीमों ने सभी में जीत अपने नाम की है दोनों टीमों के जारी विजयरत से कहीं न कहीं ये तय होता जा रहा है कि दोनों का सेमी फाइनल में पहुँचना लगभग तय है वहीं अस्ट्रेलिया, इंगलेंड और पकिस्तान जैसे टीमों की हालत काफी खास्ता नजर आ रही है मौझूदा वक्त में न्यूजी लेंड रन रेट के हिसाब से अवल नमबर पर है वहीं टीम इंडिया आठ पॉइंट के साथ दूसरे नमबर पर काबिज टेवल में टाप चार में रहने वाली टीमों के बीच सेमी फाइनल मुकाबले खेले जाएंगे किसी भी टीम को सेमी फाइनल मुकाबला खेलने के लिए 9 में से 7 लीग मैच जितने होंगे ऐसे में भारत और न्यूजी लेंड को अगले 5-5 मुकाबलों में से 3-3 मैच जितने होंगे वहीं टूनामेंट के फेबरेट कही जाने वाली पाकिस्तान, इंगलेंड और आस्ट्रेलिया पॉइंट टेबल में क्रमसा चौथे, पाचवे और छठे नमबर पर मौजूद हैं वहीं साउथ अफ्रिका के टीम की तीन में से दो मैजित कर तीसरे नमबर पर मौजूद है कौन सी टीम बाजी मारती है, अब तक भारतिय टीम चार मुकाबलों में अस्ट्रेलिया बंगलादेश को हरा चुकी है, वहीं न्यूजी लेंड ने चार मैचों में इंगलेंड को हराया है भारते क्रिकेट टीम के काप्तान रोईट सरमा के लिए भी शोक अप 2023 अब तक के बहतरीन गुजरा है, तो खुद भी फॉम में है और टीम को अच्छी शुरुआत से रहे तो वहीं टीम भी अच्छा परदर्शन कर रही है सभी खिलाडी टीम में अपने खेल को भली भाती समझते हुए, अपना काम वखूभी निभार है और टीम की जीत में अपनी भूमिका निभार है वही वज़ा है कि भारत ने अपने सभी 4 मैच जीते हैं बंगलादेश के खिलाफ मैच में भारत को एक बड़ा जटका लगा बंगलादेश के खिलाफ अपने ही गेंद पर फिल्डिंग के दोरान हर्दिक पंडिया को चोट लग गया और इनके टकने में चोट के वज़ा से लगभग एक सप्ता के लिए क्रिकेट से बाहर हो गए 22 अक्टूबर को न्यूजिलेंड के खिलाफ होने वाले मैच में हर्दिक नहीं खेलेंगे रिपोर्टों के मुताबिक हर्दिक 29 अक्टूबर को इंगलेंड के खिलाफ होने वाले मैच में वापसी कर सकते हैं हलाकि ये खबर रोहित सर्मा के लिए रहत भरी खबर है झाल